नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल्स। हम लेकर हाजिर हैं अपना teaching learning interventions for inclusive classroom का ये लाइव इंटरैक्टिव सेशन लेकर, जो कि क्लास एट्थ के लिए है, यानी आप हमें चैनल नंबर आठ पर देख रहे हैं। सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स और जो टॉपिक है, यानी कि आपका जो आज चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, chapter nine algebraic expressions and identities, इस विषय पर आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। But before we begin this uh, session, I would like to share the announcement of G20. Uh, we are proud that India assumed the G20 presidency and uh, will convene the G20 Leaders Summit in the country for the first time in 2023. A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. So with this positive thought हम अपना ये सेशन शुरू करते हैं, जो कि हमारा इंक्लूसिव क्लासरूम का सेशन है। आप स्क्रीन पर मेरे साथ देख रहे हैं, स्क्रीन साझा कर रही हैं मिस मधु। मधु नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मधु इंटरप्रीटर है और हम आज जो भी पढ़ाई करेंगे, जो भी चर्चा करेंगे, उसे ये साइन लैंग्वेज में इंटरप्रीट करेंगी। अब आपका जो आज सब्जेक्ट है, जो विषय है, उसे पढ़ाने के लिए जो हमारी एक्सपर्ट है वो स्टूडियो में है। मैं आप सबका तारुफ कराता हूँ। डॉक्टर शिल्पा जायसवाल हैं हमारे साथ। डॉक्टर शिल्पा नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, नमस्ते सर।
आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं मिरांडा हाउस दिल्ली यूनिवर्सिटी में। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस एंड आइडेंटिटीज, थोड़ा सा डर लगता है मुझे, ऐसा लग रहा है क्लास एट्थ में मैं आज हूं, तो कैसे आप मेरा डर भगाएंगे आज?
जी। सर राहुल जी, जो आप बात कह रहे हैं कि डर लगता है, वैसे आप ये बताइए, जब आपने जब आप बहुत छोटे थे, मैं याद करने की लिए कह रही हूँ, सबसे कह रही हूँ जो हमें देख रहे हैं उनसे भी, जब आप सबसे छोटे थे आपको वन लिखने में डर लगा था?
हम्म हम्म ठीक है ठीक है, नहीं तो
लगा तो था, याद नहीं, क्योंकि जैसा हम वन सीखते हैं, टू सीखते हैं और धीरे धीरे वन टू थ्री बड़ा इजी हो जाता है।
याद नहीं है शायद, याद नहीं है। हम्म
Now one two three is a cake walk, मतलब एक आराम से करने वाली गतिविधि है जो हम बहुत आसानी से कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी बिल्कुल जी।
मैं आपको कहूँ चलिए हमें सौ तक गिनती सुनाइए, अपने लर्नर्स को कहूँ सौ तक गिनती सुनाइए, बहुत हंसी खुशी वो सुना देंगे।
हम्म हम्म जी।
लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं मैथमेटिक्स में तो हमें लगता है कि अब नई चीज़ सीखनी है, तो अब क्या होने वाला है, आज क्या होने वाला है, वही आपका डर है।
हम्म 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 हम्म
तो कोई डरने की बात नहीं है।
तो यानी कि कोई डरने की बात नहीं है। <laughs>
जैसे हमने वन टू थ्री सीखा, वैसे ही हम अलजेब्रा सीखेंगे और एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज जो आज का हमारा विषय है वो भी सीखेंगे।
ठीक है, चलिए।
तो अब तो आपको थोड़ा डर कम हो गया होगा ये जान के।
नहीं, डर तो पहले ही कम हो गया था। दरअसल बच्चों के बिहाफ पर मैंने क्लास शुरू की, हालांकि मुझे बहुत सारी टीचिंग लर्निंग जो है मटेरियल दिखाई दे रहा है, यानी कि एक प्रैक्टिकल क्लास होने वाली है, तो मज़ा तो आना ही है उसमें।
हाँ। जी, तो चलिए उसी मज़े से शुरू करते हैं। मैं आपसे एक अपने लर्नर्स से और आपसे ये कहूँगी, जब जब हमारा ये वो लेसन देख रहे हैं, ये वीडियो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, तो साथ साथ एक पेन पेंसिल ले लें और एक नोटबुक ले लें अपने पास।
ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
और अगर उनके पास जैसे ब्रेल में लिखने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स है तो वो ले लें, या फिर उनके पास टेलर फ्रेम है तो वो ले लें।
हम्म। हम्म।
ठीक है, तो आ, मैं कुछ आपको बोलती हूँ, वो आप अपने अपनी जो भी आपके पास साधन है उससे लिखिए। तो राहुल जी मुझे एक बात बताइए, क्या आप एक नंबर लाइन बना सकते हैं?
हम्म। हम्म।
सबने बनाई है?
हम्म, नंबर लाइन बनाई जा सकती है, सभी ने बनाई है।
ठीक है, बनाइए, लर्नर्स भी बनाएंगे।
ठीक है, चलिए मैं बना लेता हूँ।
जब हम नंबर लाइन बनाएंगे तो उस पे हम फाइव को प्लेस करेंगे, तो आप वो कहाँ प्लेस करना चाहेंगे?
हम्म।
पाँच, एक नंबर लाइन पे पाँच दर्शाना है आपने।
तो उसके लिए
सबसे पहले आप नंबर्स को मार्क करेंगे नंबर लाइन पे
हम्म।
और हमें करके दिखाइए, हमारे लर्नर्स भी कर रहे होंगे। हाँ, मैं देख पा रही हूँ कि आपने एक नंबर लाइन बनाई, उस पे ज़ीरो अंकित किया और इक्वी डिस्टेंस पे, बराबर दूरी पे, हाँ हमारे व्यूअर्स को भी दिखाइए, बराबर दूरी पे उन्होंने नंबर्स लगाए।
हम्म।
अब मैंने आप कहा था राहुल जी के पाँच को दर्शाना है, तो लीजिए काला पेन और एक बिंदी बना दीजिए पाँच पे, ताकि वो हमें पता चल जाएगी वहां पे आप पॉइंट फाइव को, मतलब फाइव को दिखाना चाहते हैं।
हम्म। ठीक है। ठीक है। हम्म।
जी, तो ये हो गया आपका फाइव,
ये देख सकते हैं आप लोग कि
आपने पाँच दर्शा दिया।
हम्म।
अब मैं अगर आपसे ये कहूँ कि हमें क्या करना है, अब आप लिखिए नीचे, इस नंबर लाइन के नीचे, मैं अपने पेन से लिखती हूँ, आप फाइव माइनस टू, यहाँ देखेंगे, ये दर्शाइए।
हम्म। ठीक है। हम्म। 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 ओके।
अब की बार आप नीले पेन से दर्शाइएगा।
ठीक है।
कहाँ पे आ गया आपका गोला?
थोड़ा सा पीछे आ गया।
देखिए पीछे और आगे ये तो रिलेटिव टर्म्स हैं, जीरो की तरफ आ गए हम, है ना?
हम्म। हम्म। हम्म।
हम और आगे पांच से आगे नहीं बढ़े, पांच के पीछे जो जीरो की तरफ था।
ये मैं अपनी नंबर लाइन दिखा देता हूँ।
हाँ जी, ये नंबर लाइन आपकी ठीक है, दिखाइए मुझे। नंबर लाइन पे आपने तीन सही दर्शाया है।
हम्म।
अब मैं ये शीट आपसे ले लेती हूँ और ये अपने पास रख लेती हूँ।
ठीक है।
अब आपको कहती हूँ एक और लाइन, नंबर लाइन बनाइए जिस पे आपको क्या दर्शाना होगा,
ठीक है। हम्म। हम्म।
पर है लेकिन मैं उसकी वैल्यू बाद में बताऊंगी। तो एक नंबर लाइन बनाइए और एक्स दर्श, हाँ एक्स दर्शाइए।
तो पहले नंबर लाइन बना लेता हूं मैं। चलिए ठीक है।
ये आपने बहुत अच्छे से किया।
चलिए कोशिश करके देखते हैं।
जब तक सर बना रहे हैं, लर्नर्स यहाँ देखेंगे कि जब हमने नंबर लाइन बनाई तो नंबर लाइन पे हमने नंबर्स प्लेस किए जो बराबर दूरी पे थे। यहाँ पे उन्होंने <coughs> पाँच दर्शाया, यहाँ पे देखिए बराबर दूरी पे आया पाँच। और जब पाँच दर्शाने के बाद मैंने कहा कि तीन माइनस टू करना है, फाइव में से माइनस टू करना है, तो उन्होंने सॉल्व भी किया, यानी कि तीन आया और तीन नंबर लाइन तो उन्होंने नीले रंग से दर्शाया, है ना। अगर मैं इसमें कहती जो आपका फाइव है यहीं पे, एक और मैं सवाल देती हूँ, फाइव में प्लस टू करना है, तो लर्नर्स आप समझ पा रहे हैं ना कि आप कहाँ जाएंगे, किधर की तरफ मूव करना शुरू करेंगे। फाइव से और आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे सिक्स प्लेस करेंगे और फिर सेवन प्लेस करेंगे। तो ये तो आपको बहुत आसान लग रहा होगा क्योंकि ये नंबर्स थे, क्योंकि ये नंबर्स हैं, नंबर्स में आप कर सकते हैं, आपको आइडिया हो जाता है कि फाइव में से टू गए कितने मिलेंगे और टू में से थ्री गए कितने मिलेंगे, ये सब आप कर सकते हैं। इसके बाद अगर यही बात जो मैंने राहुल जी को बोली है अभी कि एक्स दर्शाइए, एक्स दर्शाने के बाद आपको मैं बताऊंगी कि हम कैसे उस पर काम करेंगे। राहुल जी दिखाइए।
हम्म। ये आपने जो कहा था वो मैंने करके दिखाया है, कोशिश की है, लेकिन अब ये हो पाया है या नहीं।
हाँ जी बिल्कुल। देखिए लर्नर्स, राहुल सर को मैंने बोला था कि आप एक नंबर लाइन पे एक्स बनाइए। अब आपने भी एक्स बनाया होगा, आपका एक्स हो सकता है यहीं कहीं पास में रहा हो, दूर रहा हो, आपका मन जहां भी गया आपने एक्स बनाया, उसमें कोई परेशानी नहीं है क्योंकि अभी हमें एक्स की वैल्यू नहीं पता। यहाँ पे एक्स वेरिएबल का काम कर रहा है, कहीं भी जा सकता है, वेरी कर रहा है ना, आप यहाँ भी दर्शा सकते हैं, आगे भी कर सकते हैं, जब तक आपको उसकी वैल्यू ना दी जाए तब तक ये आप कहीं भी प्लेस कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर मैं ये वैल्यू बाद में बताऊंगी, अभी नहीं बता रही क्योंकि हम सीखना चाहते हैं कि वेरिएबल कैसे बन रहे हैं।
ठीक है,
तो अब आगे बढ़ते हैं। अब मैं राहुल जी को एक और टास्क देती हूँ और आपको भी। राहुल सर वही बात करते हैं जो हमने फाइव माइनस थ्री में की थी।
चलिए ठीक है, ठीक है,
करिए, x माइनस टू करना है।
X minus two,
हम्म लर्नर्स आप भी करिए। जब आपके पास एक नंबर लाइन है, नंबर लाइन पे आपने x प्लेस किया, x में मैं, मैंने अब बोला कि आपको माइनस टू करना है, यानी एक ऑपरेशन करना है, उसमें से घटा करनी है, x में से दो घटाना है, तो उस नंबर लाइन पे कहाँ आएगा?
राहुल सर कर रहे हैं और मैं जरा आपको बताती हूँ, दिखाती हूँ सर ने क्या किया। सर मुझे लगता है आपका डर खत्म हो चुका है, जरा हमारे लर्नर्स को दिखाइए, क्योंकि मैंने तो अप्रिशिएट किया है कि सर के एफर्ट्स अच्छे हैं और सर ने,
मेरे हिसाब से ये इन्होंने मुझे क्वेश्चन दिया था x minus two, जिसको मैंने यहाँ पर दर्शाने की कोशिश की है, ये देखिए, और एरो बनाकर मैंने लिख दिया कि this is the value of x minus two because x is not yet defined.
और अगर मैं yes Decided Very कर रहा है, कुछ भी हो सकता है, x की वैल्यू हम बाद में जानेंगे।
Yes. हम्म
और सर अगर मैं x प्लस टू कहती तो आप x के दूसरी दिशा में जाते।
मैं ये फिर यहाँ पर आगे आ जाते हम, क्योंकि वो उसमें जुड़ रहा होता।
हाँ बिल्कुल, यही तरीका होता है सर जब हम x की बात करते हैं। और अगर मैं ये कहूँ आपको कि फोर एक्स दर्शाइए, एक दूसरी शीट पे आप फोर एक्स बना सकते हैं।
जी बिल्कुल बना सकते हैं।
ये लीजिए लर्नर्स, आप भी फोर एक्स बनाने की कोशिश कीजिए।
चलिए ठीक है, पहले तो नंबर लाइन बना ली जाए।
सर कोई बात नहीं, नंबर लाइन टेढ़ी भी हो जाएगी तो कोई परेशानी नहीं, आप फ्री हैंड खींचिए।
नहीं, अब मुझे लग रहा है आपने इतने अच्छे से क्लास जो है पढ़ाई है।
ठीक है, आप भी एक फ्री हैंड एक नंबर लाइन बना सकते हैं। फ्री हैंड का मतलब है कि आप बिना स्केल की मदद से भी लाइन बना सकते हैं। सर ने जीरो तो मार्क कर लिया, आप सर कहीं भी एक्स मार्क कर लो, जहां आपका दिल करे, जहां आपका मन करे, ठीक है।
ओके,
और अब मैंने ये बोला कि फोर एक्स, लर्नर इधर देखेंगे, जो फोर एक्स हमने सर को बोला, आपको याद होगा आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है कि फोर एक्स क्या होता है, फोर टाइम्स एक्स, यानी x plus x plus x plus x, चार बार हम एक्स को जोड़ेंगे। तो देखते हैं राहुल सर किस तरीके से इसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
अब मुझे लग रहा है कि फोर एक्स आपने बोला था, यानी कि फोर का मल्टीप्लिकेशन था वो।
हम्म सर पेन देंगे मुझे एक बार?
अब मैंने किया कैसे है ये, हाँ बिल्कुल प्लीज़।
हाँ दिखाइए तब तक आप लर्नर को।
ये देखिए, मैंने इस तरीके से बनाने की कोशिश की है नंबर लाइन, और उस पर मैंने मार्क किया x, फिर टू एक्स, यानी कि मैं उसमें मल्टीप्लाई करता गया और फिर मैं यहाँ पहुँचा हमारा ये फोर एक्स तक। अब ये सही है या नहीं ये तो जब मैडम चेक करेंगी तब मालूम पड़ेगा।
हमारे लर्नर्स ने बता दिया है कि वो आपने सही किया है, और एक और तरीके से भी लर्नर्स ने किया होगा, मुझे लगता है कि जब हमने फोर एक्स किया तो हम जैसे आप कूद कूद के आप मल्टीप्लिकेशन टेबल्स नहीं बनाते थे नंबर लाइन पे जंप करके एक्स से और आगे बढ़े उतने डिस्टेंस पे, तो हम फोर एक्स पहुंचे।
हम्म।
देखिए राहुल जी, आपको मैं ये शीट देती हूँ, आप देखिए क्या मेरा वाला सही है?
मुझे ये लग रहा है कि आ, मैंने दूसरे तरीके से किया है और आपका तरीका ज़्यादा सरल है मुझे लग रहा है।
नहीं राहुल जी, आपका तरीका भी सरल है, दोनों तरीके सरल हैं, सिर्फ हमें ये देखना है कि हमें किस तरीके से समझ आता है।
हमें किसमें सरलता लगती है और हमें समझ में किसमें आता है, ये ज़्यादा बेहतर है।
हाँ, और राहुल जी मैं यहाँ पे आपका धन्यवाद देना चाहूँगी क्योंकि आपने एक नया तरीके से हमें करके बताया है। ये हमारे लर्नर्स के लिए और जो मेरे टीचर्स या पेरेंट्स देख रहे हैं, ज़रूरी है कि एक ही तरीका किसी भी काम को मैथ्स में करने का नहीं होता है, मल्टीपल तरीके से हो सकते हैं, इनफॉर्मल स्ट्रैटेजीज भी होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि हम एक स्टैंडर्ड तरीके से ही चलें।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो आपका धन्यवाद, आपने एक नया एक अच्छा तरीका हमें यहाँ पे बताया है। तो चलिए अब हम अपनी फॉर्मल उस पर चलें। ये जो एक्टिविटीज़ थी ये अलजेब्रा और अर्थमेटिक्स अलजेब्रा में हम कैसे है, हम थोड़ा अपना समझ बना रहे थे कि वेरिएबल्स कैसे होते हैं, हम कैसे नंबर लाइंस पे काम करते हैं। जो एक्स वाई जेड हमें लगते हैं अलजेब्रा में, सिर्फ वो ऐसा नहीं होता कि हमें हमेशा वैल्यू नहीं पता तो हम क्या माने क्या नहीं। आप उसको समझिए कि हमारे वो वेरिएबल्स हैं, उनकी वैल्यू जब पता चलेगी तो वो हमें अपनी वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग उसकी नोन वैल्यू हमें पता चल जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो चलें राहुल जी अब आगे अपने लेसन पे।
बिल्कुल, चलिए।
तो जो हमारा आज का लेसन है वो है अलजेब्रिक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज। आज हम इसमें पढ़ेंगे algebraic expression, terms, factors, coefficient, monomial, binomials, polynomials, like and unlike terms, addition and subtraction of algebraic expression, multiplication of algebraic expression and algebraic identities.
हम्म।
चलिए अभी जो हमने आपसे बात की नंबर लाइन पे राहुल जी, आप यहाँ देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे और हमारे लर्नर्स, जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन की हम बात कर रहे थे, जैसे मैंने आपको कहा था x plus two and x minus two, ये नंबर लाइन पे मैंने प्लेस करवाए थे आपसे और हमने एक्टिविटी भी की थी।
जी।
तो देखिए ये कहलाते हैं हमारे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन।
हम्म।
जब वैल्यू पता चलेगी तो हम इन्हें, हमने क्वांटिटी हो जाएगी हमारी, लेकिन अभी क्योंकि एक्स वाई जेड इन वेरिएबल्स के टर्म में है तो ये एक्सप्रेशन है।
काउंट कर पाएँगे। हम्म। ठीक है।
और जो एक्सप्रेशंस बनते हैं जैसे फोर एक्स प्लस फाइव, यहाँ पे मैंने बहुत बड़ा इसलिए लिखा है कि जो जिनका विजन भी लो हो तो वो भी हम देख पाएँ और बाकी लर्नर्स अपना टेलर फ्रेम पे कर पाएँ जो मैं बोल रही हूँ।
हम्म। जी। हम्म।
फोर एक्स प्लस फाइव, यहाँ ये एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है।
हम्म। हम्म।
जैसे अभी हमने आपको और हमने किया था स्टार्टिंग में x plus two x minus two, इसमें दो टर्म्स आपको नजर आ रहे होंगे।
हम्म।
जो ये दो प्लस बीच में जो जोड़ रहा है ना दो नंबर्स को, दो, ये टर्म्स कहलाती है राहुल जी।
हम्म। ठीक है।
तो टर्म्स हमारी क्या हुई यहाँ पे, four x And five.
Four x and five. Okay.
अच्छा ये ध्यान रखिएगा जो फाइव के साथ सिंबल है वो उसका सिंबल उसके साथ जाता है साइन। अगर यहाँ पे फोर एक्स माइनस फाइव होता तो हमारी एक टर्म होती फोर एक्स माइनस फाइव, तो ये हमें ध्यान रखना है।
Okay. दूसरी होती माइनस फाइव। ओके। ठीक है।
अब टर्म के आगे, टर्म में भी टर्म कैसे बनती है, फोर, अभी हमने यहाँ देखा था कि फोर एक्स एंड फाइव ये दो टर्म थी।
हम्म। हम्म।
अब एक टर्म लेते हैं पहले फोर एक्स, जो फोर एक्स है से मिलके बनी है फोर एंड एक्स, इससे ज़्यादा हमें इसके फैक्टर्स हो गए, और जो फाइव है उसमें सिर्फ वन फैक्टर है।
हम्म। एक्स, ओके, ठीक है।
तो आपको जो आपकी टर्म थी एक्स माइनस टू, आप बता सकते हैं वो उसमें कितनी टर्म्स थी जो आपने नंबर लाइन पे बनाई थी? ये वाली, हाँ, एक्स माइनस टू, इसमें कितनी टर्म्स थी?
एक्स माइनस टू, इसमें भी दो ही टर्म है,
दो टर्म्स, कौन कौन सी?
X and minus two.
Very nice, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा हुआ कि हमने ये देखा एक्सप्रेशन, टर्म एंड फैक्टर्स।
हम्म। हम्म।
अब एक और बात करते हैं, जैसे यहाँ पे हम देख पा रहे हैं seven x minus seven x y minus five x has two terms. Clear है ये हमें, हम आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
Seven x y and minus x, terms में जो इनके फैक्टर्स हैं, फर्स्ट टर्म में देखेंगे तो सेवन एक्स एंड वाई है।
हम्म।
अब आगे बात करते हैं, जो न्यूमेरिकल फैक्टर जो है इस टर्म का, यानी सेवन एक्स का, वो इसका कोफिशिएंट कहलाता है।
हम्म, ओके।
यानी कि सेवन एक्स वाई में जो न्यूमेरिकल फैक्टर है which is seven here is called coefficient.
हम्म। hmm. Coefficient
और माइनस फाइव में न्यूमेरिकल फैक्टर क्या है? Minus five.
minus five.
Minus five x में माइनस फाइव है। तो अभी तक हमने देखा लर्नर्स कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, देन उसमें टर्म्स, देन उसमें फैक्टर्स एंड कोफिशिएंट।
हम्म।
आगे चलते हैं। अब जब बात आई कि हमने टर्म्स तो देख ली, अभी जो हमने बात की वो उसमें दो टर्म्स थी, इससे बड़े-बड़े भी एक्सप्रेशन हो सकते हैं।
हम्म।
हम ये भी कह सकते हैं कि आप अपनी मर्जी से कोई एक्सप्रेशन लिखिए।
हम्म।
राहुल जी, मैं आपको और अपने लर्नर को कोई भी टा, एक टास्क बोलूँगी, हम देखते देखते अपने नोटबुक में लिखें कि आ, उनके मन में जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आ रहे हैं, आपके मन में क्या एक्सप्रेशंस आ रहे हैं।
हम्म।
ये लीजिए, आप इस पे लिखिए। यहाँ पे दो या तीन एक्सप्रेशन लिख के बताइए। अभी तक जो लिखे हैं वो भी यूज कर सकते हैं, जो अभी तक हमने आ, आपने जो बनाए हैं वो भी बता सकते हैं।
ठीक है,
लर्नर्स आप भी लिखिए, हम राहुल जी के डिस्कस करेंगे यहाँ पे।
ठीक है, चलिए एक हो गया।
पहला हो गया, एक और लिखिए। हम्म,
<clears throat> हम्म, मुझे लगता है ये दो हो गए हैं, इनको दिखाया जा सकता है।
दूसरा हो गया, दो हो गए। चलिए,
ये देखिए जो मैंने, अ, मेंशन किए हैं।
जब लर्नर्स को लिखने के लिए दिया जाता है, मेरे क्लास के एक्सपीरियंस से मैं आपको पेन दीजिए मुझे, तो वो पता है क्या करते हैं, ऐसे लिखते हैं,
हम्म, जी। <laughs> जी। हम्म।
कुछ कुछ ऐसा भी लिख देते हैं।
हम्म।
उनके मन में जैसे मैंने लिखा seven P M Q R S, उन्होंने कहा सारे वेरिएबल्स मैं एक ही में डालना चाहता हूँ और सेवन से मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ।
हम्म।
एक ये उन्होंने एक्सप्रेशन लिखा, एक और मैं लिख के दिखाती हूँ,
हम्म। हम्म।
एक ये वाला लिख देते हैं, ऐसे लिख देते हैं।
X plus five Y square plus three Z plus two.
हाँ, और ये तो कागज़ छोटा पड़ गया, अगर बड़ा कागज़ होता तो और टर्म्स लिख देते हो, क्योंकि टर्म्स आप सम, आप अभी हमने समझा है, पढ़ा भी है, अपनी अपने आप को हमने देखा है कि ये टर्म्स कहला रही, ये एक term, second term, third term and fourth term, and ऊपर वाले में कितनी टर्म्स हैं?
Okay. <laughs> ठीक है। hmm hmm. Four four वन.
वन। और राहुल सर ने, हाँ राहुल सर ने जो बनाए हैं वो दीजिए, ये वाला पेज दीजिए।
मतलब there is no plus minus. <laughs> मुझे लगा कि आप मुझे अभी टॉफी दे रही है, मुझे क्लास में टॉफी मिल रही है आज।
नहीं, ये वाला और ये वाला, अभी टॉफी की बात बाद में करेंगे।
<laughs> अच्छा ठीक है।
ये इसमें, ये जो फर्स्ट लिखा है इसमें कितनी टर्म है और सेकंड में, तो आपने दोनों क्या लिखे जिसमें टू टर्म्स हैं, और मैंने जो दो नंबर्स, दो एक्सप्रेशंस लिखे हैं उसमें पहले में एक टर्म है और दूसरे में फोर टर्म्स है।
हम्म। टू टू हम्म। वन फोर।
तो चलिए इन पे चर्चा करते हैं।
ठीक है।
यहाँ पे हमारे इसमें लिखा था, पहले इस पे पीपीटी पे आते हैं अपनी,
ठीक है।
इसमें लिखा है कि मोनोमियल, बाइनोमियल, पॉलिनोमियल्स। तो जब हमने, मैंने पहला टर्म लिखा था जिसमें एक ही टर्म थी, उसे हम मोनोमियल कहते हैं। यानी कि अगर सिंगल टर्म है किसी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में तो क्या कहलाएगी?
मोनोमियल,
मोनोमियल। और अगर किसी में दो टर्म्स है तो वो क्या कहलाएंगी? बाइनोमियल।
बाइनोमियल।
और किसी में अगर तीन टर्म है तो क्या कहलाएंगी? ट्राइनोमियल।
ओके।
अच्छा, अब ये तो बाइनोमियल, मोनोमियल, ट्राइनोमियल हो गया। राहुल जी, अगर बहुत सारे टर्म हो तो क्या हम उनको कोई जनरल नाम दे सकते हैं?
बहुत ज़्यादा है तो क्या मल्टीनोमियल कर सकते हैं?
पॉलिनोमियल। आपको कहते हैं पॉलीथीन, पॉलिस्टर।
अच्छा। अच्छा ओके।
आप साइंस में भी हम पढ़ेंगे, शायद हमारे लर्नर्स उस स्टेज पे होंगे जहाँ वो पढ़ना पढ़ चुके होंगे या पढ़ने वाले होंगे, तो हम इसमें भी क्या कहते हैं?
जी। हम्म हम्म।
पॉलिनोमियल।
ओके।
तो अब आप बताइए, ये लीजिए, ये चारों जो आपने लिखी थी और मैंने लिखी थी चार टर्म, इसमें से आप हमें आइडेंटिफाई करके बताएंगे कि मोनोमियल कौन सी हाँ, एक्सप्रेशन है?
अ, जो आपने सबसे पहले मेंशन की थी, चलिए ठीक है, मैं इसमें मेंशन भी कर देता हूँ।
दिखा दीजिए लर्नर को।
आप देखिए, मैं उस पर मार्क कर देता हूँ, ये एम है, यानी कि, और जो मैंने लिखे
हाँ, मोनोमियल। नहीं सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी आप उस पर नाम मत लिखिए, क्योंकि वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में एज अ वो आ जाएगा, वेरिएबल आ जाएगा।
तो हम उसको,
आप इंडिकेट कर दीजिए। हाँ, या तो लिख दीजिए या बता दीजिए।
चलिए ये देखिए, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। बिल्कुल जैसा मैडम ने कहा कि ये जो पहला वाला है, ये एक टर्म है इसमें, यानी ये मोनोमियल है।
हाँ, सिर्फ एक ही टर्म है इसमें। हाँ,
इसमें वन टू थ्री और फोर, यानी कि ये पॉलिनोमियल है।
हाँ जी,
और जो मैंने मेंशन किए हुए थे ये भी देख लेते हैं। इसमें सेवन एक्स प्लस फोर यानी कि ये बाइनोमियल है।
हाँ, और इन सबको इकट्ठा हम पॉलिनोमियल कह सकते हैं,
अच्छा।
क्योंकि पॉलिनोमियल में चाहे वन टर्म हो, टू टर्म हो, थ्री टर्म हो, वो पॉलिनोमियल कहलाई जा सकती है।
हम्म।
लेकिन अगर मैं ये कहूँ इन पॉलिनोमियल्स में से बाइनोमियल, ट्राइनोमियल और मोनोनोमियल को आपको छांटना है, तब आप इसको अलग-अलग बताएंगे।
ठीक है। नोमियल, मोनोमियल कौन है? हम्म। ठीक है।
ठीक है, तो आगे चलते हैं।
हम्म।
अब बात हुई, हम देख रहे हैं यहाँ पे कि लाइक और अनलाइक टर्म्स क्या होती हैं। हमने टर्म्स तो सीख ली कि ए सिंगल टर्म और अगर दो टर्म्स हैं तो उसमें हम क्या बोलेंगे उस एक्सप्रेशन को।
हम्म।
यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे कुछ एक्सप्रेशंस लिखे हुए हैं, जैसे seven x, fourteen x, minus thirteen x.
ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
अब इसमें से आप ये आइडेंटिफाई करना है लाइक और अनलाइक टर्म्स क्या होती हैं। लर्नर्स, लाइक टर्म वो होती हैं जिसमें हमारे, हमारा जो ये एल्जेब्रिक वो फैक्टर्स हैं वो सेम हो,
ठीक है।
न्यूमेरिक फैक्टर बदल सकते हैं। तो जब मैंने कहा एल्जेब्रिक फैक्टर सेम हो तो यहाँ पे देखेंगे seven x, fourteen x and minus thirteen x, ये लाइक टर्म्स हैं।
हम्म।
क्लियर है?
ओके, यानी कि प्लस या माइनस में जो भी फैक्टर है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसमें।
न्यूमेरिकल कोफिशिएंट जो उसके हैं उससे फर्क नहीं पड़ेगा।
हम्म।
यहाँ पे मैं करके दिखाती हूँ।
ठीक है। ठीक है।
Seven x, seven into x है,
हम्म।
fourteen x, fourteen into x है, minus thirteen x, minus thirteen into x है।
हम्म।
तो यहाँ देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, हाँ,
Seven x is equal to seven into x. ठीक है, फोर्टीन एक्स को आपने मेंशन किया fourteen multiplied by x and minus thirteen x को आपने मेंशन किया minus thirteen multiplied by x.
hmm, हाँ, तो इनके जो न्यूमेरिक फैक्टर्स हैं वो कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन इनके देखिए अलजेब्रिक फैक्टर जो हैं, जो वेरिएबल्स आ रहे हैं वो सेम है।
हम्म। हम्म।
तो ये, ये तीनों हैं, ये लाइक टर्म्स हैं।
ठीक है।
स्क्रीन पे देखते हैं। तो ऐसे ही अब आप बता सकते हैं लर्नर्स कि इसमें और कौन-कौन से लाइक फैक्टर्स हैं, लाइक टर्म्स हैं।
एक्स स्क्वायर
Five x square minus nine x square,
और minus nine x square. I think ये दोनों एक जैसे होने चाहिए क्योंकि जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है इनका वो सेम है।
हाँ, और
और इसी तरीके से Seven x y and minus five x y.
Ji, एक्स वाई लिखा हो या वाई एक्स लिखा हो, तो ये तो हमारे लर्नर्स पढ़ के भी आए हैं अभी तक कि ये दोनों चीजें बराबर हैं।
हम्म। <laughs> ठीक है।
तो अब इसमें यहाँ पे जो अकेले रह गए हैं वो जो जो यानी कि अनलाइक टर्म्स हैं, वो सेवन वाई किसी के साथ भी मैच नहीं हो रही, इसके जैसी कोई लाइक टर्म नहीं है हमारे पास।
हम्म। हम्म। ओके।
एक और है minus nine, minus nine Y square, इसके जैसी भी कोई और टर्म नहीं है।
हम्म। टर्म नहीं है।
आगे चलते हैं।
बिल्कुल। चलिए ये देखिए हमारी जो एक्सप्रेशन की जो प्रेजेंटेशन है वो भी अब कीवर्ड पर पहुंचने वाली है।
हाँ जी, कीवर्ड से पहले एक बस छोटा सा और हम काम करने वाले हैं। यहाँ देखेंगे, मैं लर्नर्स को दिखाती हूँ, जो हमने लाइक और अनलाइक टर्म्स पढ़ी अभी, वो हमें कहाँ मदद करेंगी।
ठीक है। हम्म। हम्म।
एक तो हम समझ पा रहे हैं ये एक जैसी टर्म्स हैं, और दूसरा जब हमें एडिशन करना हो दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का, तो देखिए यहाँ पे सवाल है आपको ऐड करना है।
ओके। ओके।
तो जब ऐड करना है तो आपने ये सवाल आपको ऐसे भी लिखा हो सकता है, add seven x square minus four x plus five and nine x minus ten. तो आप कैसे लिखेंगे? आप ऐसे लिख सकते हैं जैसे हम घटा जमा करते हैं नॉर्मली अपनी नोटबुक पे या टेलर फ्रेम पे या किसी भी तरीके से, तो आप ऐसे लिख के भी कर सकते हैं। तो आपने देखा फोर माइनस फोर एक्स के नीचे मैंने क्या लिखा, नाइन एक्स, और प्लस फाइव के नीचे लिखा मैंने माइनस टेन।
हम्म। माइनस टेन।
क्यों? क्योंकि ये लाइक टर्म्स थी और इसमें से इनकी घटा जमा हो सकती है, तो इसलिए मैंने इस तरीके से लिखा।
ओके। ठीक है।
बस आपको क्या करना है, घटा करके देना है। सेवन एक्स स्क्वायर, तो अब मैं इसको करके यहाँ पे दिखाती हूँ, आप भी कीजिए। देखिए सेवन एक्स स्क्वायर के नीचे तो जीरो है, तो सेवन एक्स स्क्वायर आ जाएगा।
हम्म। हम्म।
अब यहाँ पे जब आपने minus four x and nine x किया तो आपका प्लस का फाइव एक्स आएगा और माइनस फाइव।
हम्म। प्लस फाइव एक्स, मतलब मेरा आंसर ठीक है।
आपने भी करा, हमारे लर्नर्स भी I am sure कर रहे होंगे, इसको कर रहे होंगे।
तो मैं जी जी।
तो चलिए ऐसे ही आप जमा घटा कर सकते हैं।
चलिए कीवर्ड्स देखते हैं क्योंकि अब हमारे पास दो या तीन मिनट का ही समय भी रह गया है, तो मैं <laughs> कम ही रह जाता है।
आगे चलते हैं कीवर्ड्स पे अपने। जी बिल्कुल जी, समय हमेशा अच्छी क्लासेस में कम लगता है लर्नर्स को।
चलिए मधु, ये तीन जो शब्द हैं इनको आप कीवर्ड जो है हमारे आज के इस सेशन के उन्हें साइन लैंग्वेज में इंटरप्रीट करें। पहला है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस, दूसरा है like and unlike terms, and the third one is polynomials.
Thank you मधु। चलिए आगे बढ़ते हैं।
होमवर्क की तरफ चलते हैं राहुल जी।
जी बताइए।
होमवर्क मुझे लगता है आप आपको भी आसान लगेगा और हमारे लर्नर्स को भी आसान लगेगा।
जी।
होमवर्क है classify the following polynomials as monomials, binomials, trinomials. नीचे एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं आपको, minus z plus five, x plus y plus z,
hmm
y plus z plus hundred, A B minus A C seventeen.
Okay
Five algebraic expression आपने अभी सुने।
ठीक है।
ऐड, सेकंड क्वेश्चन है, आपको ऐड करना है। ऐड लर्नर्स, मैं यहाँ पे कुछ मिस्टेक है, मैं आपको जो बोल रही हूँ आप वो अपनी नोटबुक पे नोट कर लीजिएगा। Seven x square minus four x plus five, ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, इसमें से आपको माइनस करना है nine x minus ten.
तो इस तरीके के दोनों ही सवाल जो है हमारे आपने देखे ही हैं, अभी हम लोगों ने डिस्कस भी किए हैं। चलिए मॉडिफाइड होमवर्क देखते हैं।
मॉडिफाइड होमवर्क में आइडेंटिफाई करना trinomial in the following polynomials.
Hmm
Algebraic expression वही है, दोबारा रिपीट करती हूँ। Minus x plus five, x plus y plus z, y plus z plus hundred, A B minus A C seventeen.
ठीक है।
सेकेंड क्वेश्चन है add seven x square minus four x plus five and nine x minus ten.
चलिए तो ये तो हुआ होमवर्क। अब होमवर्क सबमिशन देख लेते हैं कैसे आपको भेजना है।
जी
ये होमवर्क सबमिशन की स्लाइड आपको दिखाई दे रही है स्क्रीन पर, जिसमें आप अपना नाम लिखेंगे, अपनी क्लास, अपने स्कूल का नाम, एड्रेस और अपने टीचर का नाम, और आप यहाँ पर डॉक्टर शिल्पा का भी नाम मेंशन कर सकते हैं। आज के डे सेशन की डेट यानी कि 1 मार्च 2023, और आपका फोटोग्राफ ऑप्शनल है, वैकल्पिक है। यदि आप उसे लगाना चाहते हैं, ईमेल में भेजना चाहते हैं तो ज़रूर भेजिएगा, ताकि हमें मालूम पड़े कि किस जो है स्टूडेंट ने ये होमवर्क किया है। तो सेशन समाप्ति की ओर आ गया है। मुझे लगता है कि डर आपने मेरा भगा दिया है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद आपका कि सरलता से आपने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस को हमारे जो सभी छात्र हैं हमारे साथ जुड़े थे चैनल नंबर 8 पर, उनको समझाया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत आभार।
जी, धन्यवाद राहुल जी। जी, लर्नर्स का भी धन्यवाद, आपका भी धन्यवाद।
Thank you. और ये पूरा सेशन आपने जो देखा, ये हमारा जो हमारे साथ मधु हैं, इन्होंने इंटरप्रीट किया साइन लैंग्वेज में। मधु, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार।
और अब हम अपना ये सेशन यहाँ समाप्त करेंगे। But before we conclude this session, I have an important announcement regarding G20. Would like to share it with you all. We are proud that India assumed the G20 presidency and uh, will convene the G20 Leader Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. इसी के साथ हमारा ये आज का जो इंक्लूसिव क्लासरूम का सेशन था हम यहाँ समाप्त करते हैं। आप हमारे तमाम और सेशंस के लिए देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। फिलहाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।